सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल बटन को ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो देख सकें। हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिजीत। आज की वीडियो में मैं आपको Oleander यानी Kaner के plant पर grafting का प्रोसेस करके बताने वाला हूं कि कैसे आप grafting करें और आप एक ही कलर के फ्लावर के प्लांट पर अलग अलग कलर के फ्लावर पा सकते हैं। तो ये मेरा पीले कलर का प्लांट है और आप ये देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अदर कलर के ब्रांच को ग्राफ्ट करके जोड़ा हुआ है। तो इससे क्या होगा कि हमारे एक ही कलर के प्लांट पे अलग अलग कलर के फ्लावर आपको देखने को मिलेंगे। अगर आपके टेरेस गार्डन में कम स्पेस है और आप चाहते हैं कि आपके यहाँ हर तरह के फ्लावर के प्लांट हो, तो आप अलग अलग प्लांट लगाने से अच्छा है कि आप एक प्लांट पे ही grafting प्रोसेस करके आप अलग अलग प्लांट के ब्रांचेस को जोड़ करके कई सारे कलर पा सकते हैं। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने ये कुछ दिन पहले लगभग 20 से 25 दिन पहले इस ब्रांच को लिया था और इस पर मैंने नारंगी कलर के ब्रांच को ग्राफ्ट करके जोड़ा है। तो ये देख सकते हैं आप, ये सक्सेस भी हो चुका है और इसमें कली भी आ रही है, आप देख सकते हैं। grafting करने के लिए सबसे अच्छा मौसम बारिश का होता है। बारिश के मौसम में आप काफ़ी आसानी से अपने प्लांट में grafting कर सकते हैं और वो काफ़ी जल्दी सक्सेस हो जाता है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने कई जगहों पे किया हुआ है। ये देख सकते हैं आप, मैंने अलग अलग ब्रांचेस पे अलग अलग जगहों पे मैंने ब्रांचेस पे grafting किया हुआ है। और grafting करने के लिए आप मैच्योर ब्रांच लें तो वो ज़्यादा बेटर है, जो जिसमें कली आ रही हो, तो आपका प्लांट ग्राफ्ट करते ही तुरंत फूलना शुरू कर देगा। आप देख सकते हैं मैंने अपने प्लांट पे कई सारी ब्रांचेस पे grafting प्रोसेस कर रखा है, जिससे हमें हर जगह अलग अलग तरीके के फ्लावर खिलते हुए एक ही प्लांट पे दिखाई देंगे। grafting के लिए सबसे पहले आपको क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत होती है वो मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहले आपको एक पेपर चाहिए। पेपर कैसा भी हो सकता है, आप ये मेरे पास सफ़ेद था तो मैंने सफ़ेद लिया, आप कोई भी पेपर ले सकते हैं। आपको एक टेप लेना है इस तरह का, और फिर आपको एक धागा भी लेना है और आपको एक नई ब्लेड लेना है। ये चारों चीज़ें हमारे grafting के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले हम जिस प्लांट की ब्रांच पे हम grafting करेंगे उसे सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये मैंने ये वाली ब्रांच को सेलेक्ट किया है, इसी पे हम अदर प्लांट की ब्रांच को ग्राफ्ट करेंगे। तो ये देख सकते हैं आप, ये सफ़ेद कलर के कनेर के प्लांट की ब्रांच है और आप देख सकते हैं ये मैच्योर ब्रांच है, इसमें आपको कलियां भी दिखाई दे रही होंगी। तो मैं इसी ब्रांच को इस पर ग्राफ्ट करने वाला हूँ।
तो सबसे पहले हमें इसमें जितनी भी पत्तियां हैं उनको सबको रिमूव कर लेना है। इसको पहले हम सबसे पहले यहाँ से काट लेंगे। और आप इसी तरह के थोड़े से पतले, जितना मैंने पतला लिया है इतनी पतली आपको ब्रांच लेना है। जो पतली ब्रांच होती है वो काफ़ी जल्दी grafting process से ग्राफ्ट हो जाती है और काफ़ी जल्दी प्लांट में जुड़ जाती है। तो आप इतने ही मोटे ब्रांच को लीजिए और इस तरह से सारी पत्तियों को आपको रिमूव कर देना है। तो ये देख सकते हैं आप, मैंने सारी पत्तियों को रिमूव कर दिया है और ऊपर जो कलियां हैं उनको मैंने छोड़ दिया है। अब हमको सबसे पहले इसके जो निचली भाग है उस पर हमें we type का आपको इस तरह से टेढ़ा कट लगाना है दोनों तरफ से। आपको इस तरह से नीचे के भाग को वी आकार में आपको काट लेना है। ये देख सकते हैं आप, मैंने दोनों तरफ से इसको काटा हुआ है और वी का शेप दिया हुआ है। तो आपको इस तरह से वी आकार में काट लेना है। अब हम उस ब्रांच को लेंगे जिस पे हमें इस ब्रांच को जोड़ना है। तो सबसे पहले हम इस ब्रांच की ऊपरी भाग को काट देंगे और इनकी पत्तियों को थोड़े से नीचे तक इसकी पत्तियों को हटा देंगे। इस तरह से आपको थोड़ी पत्तियों को रिमूव कर देना है। हमने पत्तियों को रिमूव कर दिया है और अब आपको इस ब्रांच की जो ऊपर का भाग है उस पर हमें वी बनाना है। इस तरह से आपको वी आकार में काटना है। आप देख सकते हैं तिरछा काटना है अंदर की ओर और ये जो अंदर का पोर्शन है उसको निकाल देना है। इस तरह से आपको वी आकार में ब्रांच को काटना है। अब हम इस ब्रांच में दूसरे कलर के फ्लावर के ब्रांच को इस तरह से जोड़ देंगे और फिर इसके ऊपर से हमें टेप को अच्छे से लगा देना है। टेप को हमने चारों ओर टाइटली बांध दिया है। आप देख सकते हैं इस तरह से आपको टेप को काफ़ी अच्छे से बांधना है। फिर उसके बाद आपको धागे की सहायता से इस तरह से आपको चारों ओर टाइटली आपको इस तरह से राउंड कर लेना है धागे को, ताकि ये हमारी जो ब्रांच है अच्छे से जल्दी से जुड़ जाए। इसलिए हम धागे से इसको टाइटली राउंड कर रहे हैं।
धागा टाइटली राउंड हो चुका है और अब हम इसमें एक गांठ लगा लेंगे ताकि ये गांठ खुले ना। तो ये आप देख सकते हैं हमारा जो प्लांट है उस पर grafting हो चुकी है। उस पर मैंने अदर कलर के फ्लावर की ब्रांच को मैंने मर्ज कर दिया है, जोड़ दिया है। आप देख सकते हैं यही grafting प्रोसेस होता है। ये हमारा grafting किया हुआ ब्रांच 20 से 25 दिन बाद अच्छे से ग्रो करने लगेगा। बारिश के मौसम में ये काफ़ी जल्दी ही ग्रो करना शुरू कर देते हैं और काफ़ी अच्छे से हमारी grafting सक्सेस हो जाती है। तो सबसे अच्छा मौसम बारिश का होता है। और इसे हमें धूप से बचाने के लिए एक पेपर जो मैंने बताया था कि इसकी ज़रूरत पड़ेगी, तो आप देख सकते हैं इस पेपर को हमें इस तरह से राउंड कर लेना है। और पेपर को राउंड करने के बाद हम इसके ऊपर इस पेपर से ढक देंगे ताकि जो सनलाइट है वो डायरेक्टली इसके ऊपर ना पड़े, ताकि हमारा जो ब्रांच है ग्राफ्ट किया हुआ वो सूखे ना। तो इस तरह से आपको ब्रांच को कवर कर लेना है ताकि आपका जो ग्राफ्ट किया हुआ पोर्शन है वो ख़राब ना हो और आपकी ब्रांच जल्दी सक्सेस हो जाए। तो ये था हमारा ग्राफ्ट करने का प्रोसेस और काफ़ी आसान और इजी प्रोसेस था। इसको आप आसानी से कर सकते हैं और 20 से 25 दिन में आप अपने प्लांट पे कई रंग के फ्लावर पा सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था मेरा वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के लिए इतना ही। Take care and bye bye.